आपने टीवी में देखा होगा कि किसी भी राजा की पत्नियों के लिए रानी, महारानी और पटरानी शब्द का इस्तेमाल होता था। आपने किताबों, कहानियों, फिल्मों और पुराने किस्सों में आपने कई बार किसी किले या राज्य में रानी, महारानी और पटरानी शब्द को सुना होगा, लेकिन कई लोगों को इस बारे में कन्फ्यूजन रहता है कि इन सभी का मतलब क्या होता है और तीनों में ही बुनियादी अंतर क्या होता है। तो जानिए इनमें क्या अंतर होता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सुनीता सिंह और आप देखना शुरू कर चुके हो आपका अपना T-Saral history YouTube channel, जहां आपको आपके इतिहास से रूबरू करवाया जाता है। दोस्तों, इस तरह की वीडियो देखने के लिए T-Saral history चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। रानी कौन होती है? किसी भी राज्य में जहां राजा होते हैं वहां उनकी पत्नियों को रानी कहा जाता है। एक राजा अगर कई शादियां करेगा तो उनकी सभी पत्नियों को रानी कहेंगे। राज्य में कई राजा हो तो उन सभी की पत्नियों को भी रानी ही कहेंगे। जैसे किसी महाराजा के चार बेटों को राजा कहते हैं, उसी तरह उन सभी की पत्नियां भी रानी होंगी। महारानी कौन होती है? महारानी आमतौर पर महाराजा के नाम से जुड़ा होता है। जैसा कि ऊपर बताया गया, राज्य में कई राजा हो सकते हैं, लेकिन वहां का महाराज एक ही होगा, जिसके हाथ में सभी निर्णय लेने के अधिकार होंगे। ऐसे में महाराजा की पत्नी को महारानी कहेंगे। वहीं अगर महाराजा ने कई शादियां की हो तो उनकी सभी पत्नियों को महारानी ही कहेंगे। बता दें, किसी भी राज्य में महाराजा एक ही होता है, जिन्हें सम्राट भी कहा जाता है। पटरानी कौन होती है? जैसा कि हमने बताया कि एक राजा की कई शादियां हुआ करती थी, ऐसे में उनकी सभी पत्नियों को रानी कहा जाता है। लेकिन किसी राजा या महाराजा की सबसे खास पत्नी या जिससे उसका लगाव या संबंध सबसे ज्यादा होगा, उन्हें पटरानी कहेंगे। कई लोग इसे सिंहासन से भी जोड़ते हैं। कहा जाता है कि पट का अर्थ है सिंहासन, अर्थात जो रानी महाराजा के साथ बगल में सिंहासन पर बैठने का अधिकार रखती हो, उसे पटरानी कहा जाता है। बता दें, किसी भी राज्य में राजा या महाराजा की पटरानी भी एक ही होती है। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कृपया हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मैं जल्द आपसे मिलती हूँ नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।